जैसा कि आप देख सकते हैं कि यहाँ पे एक ये नॉर्मल फ़ोटोग्राफ थी, ओके, लेकिन इस पे मैंने नाम और डेट ऑफ फ़ोटो लिख दिया है और वो भी मोबाइल से। तो आप भी ऐसा कर सकते हैं बिना एक या एक रुपया खर्च किए हुए, ओके। तो देखिए क्या करना है आपको, पहले तो आप प्ले स्टोर में जाना है और उसके बाद आपको सर्च करना है यहाँ पे Pixel Lab, P I X C L L A B, okay. उसके बाद सर्च करना है और जो फर्स्ट रिजल्ट आएगा, यहाँ पे मेरा ओपन दिखा रहा है क्योंकि मैंने इसे पहले से इंस्टॉल कर रखा है। आपके में ये इंस्टॉल का ऑप्शन आएगा, ओके। तो आपको इंस्टॉल कर लेनी है और इंस्टॉल होने के बाद जब ये इंस्टॉल हो जाए तब आपको ये ओपन करना है। अब देखिए ओपन किया मैंने, अब इसके बाद आपका कुछ ऐसा इंटरफेस ओपन हो जाएगा। तब आपको क्या करना है कि आपको प्लस पे क्लिक करके, यहाँ पे मैं बता दूँ कि यह प्लस पे क्लिक करके और देखिए यहाँ जो प्लस का साइन है यहाँ पे आपको क्लिक करना है और यहाँ पे फ्रॉम गैलरी, फ्रॉम गैलरी पे आप लोग को चूज़ करना है। तो फ्रॉम गैलरी पे मैंने क्लिक किया। उसके बाद आपका फ़ोटो जहाँ भी हो आप वहाँ से चूज़ कर ले। जैसे मैं एक रैंडम फ़ोटो चूज़ कर लेता हूँ, ओके। ये मैंने है वो रैंडम फ़ोटो तो मैंने चूज़ कर लिया। अब इस फ़ोटो का साइज़ भी आप बढ़ा घटा सकते हैं, आप देख सकते हैं कि इसका साइज़ भी मैं बढ़ा बढ़ा घटा सकता हूँ, लेकिन मैं फ़िलहाल इसे जैसा है वैसा ही रहने दे सकता हूँ, यानी आप क्रॉप भी कर सकते हैं यहाँ से, ओके। नीचे में ऑप्शन है one is to one, sixteen is to nine, four is to three, तो जैसा सिलेक्ट करेंगे वैसा हो जाएगा, लेकिन मैं इसे जैसा है वैसा ही रहने देता हूँ, ओके। उसके बाद मैं इसे टिक पे, यहाँ पे आप देख लें कि यहाँ टिक का ऑप्शन है, ओके, टिक यहाँ पे है, तो इस टिक पे क्लिक करें। उसके बाद आपको क्या करना है कि इस इमेज को थोड़ा बढ़ाना है, ओके, या फिर आप ऐसा कर सकते हैं, ओके। अब मैं इस पर फिट हो गया हमारा इमेज। अब आपको क्या करना है कि यहाँ पे मुझे नाम लिखना है और डेट ऑफ फ़ोटो लिखनी है। तो इसके लिए मैं क्या करूँगा कि आपको यहाँ ऊपर, यहाँ नीचे आप देख सकते हैं कि यहाँ ऊपर में जो प्लस का आइकन है इस पर आपको चूज़ करने टेक्स्ट, टेक्स्ट पे क्लिक करना है। तो यहाँ प्लस पे मैंने क्लिक किया और यहाँ पे आपको प्लस पे क्लिक करने के बाद आपको टेक्स्ट पे क्लिक करना है, ओके। तो टेक्स्ट पे मैं क्लिक कर लेता हूँ। उसके बाद देखिए आपको यहाँ थोड़ा यहाँ उजला है इसलिए ऐसा नहीं आ रहा है, लेकिन अब आपको इसको देखिए यहाँ पकड़ के ऐसे खींच के लाना है। देखिए यहाँ पे आ गया। अब इस पे न्यू टेक्स्ट, न्यू टेक्स्ट आपको अगर दिखाई दे रहा हो तो यहाँ पे आया है, इस पे आप लोग को क्लिक करना है, ओके। क्लिक करने के बाद देखिए यहाँ पे आप लोग को ए का नीचे में ऑप्शन दिखाई दे रहा होगा, इस ए पे आप लोग को क्लिक करना है। ए पे जब आप क्लिक करेंगे देख सकते हैं आप कि यहाँ पे ए जो है वहाँ पे क्लिक हो चुका है, ओके। अब उसके बाद आप लोग को यहाँ एडिट पे क्लिक करना है। एडिट पे देखिए यहाँ एडिट का ऑप्शन है, इस एडिट पे क्लिक करना है। अब जो आप नाम हो आपका, जैसे मैं रैंडम नेम चूज़ कर लेता हूँ पूजा, ओके, पूजा, पूजा कुमारी, ओके, पूजा कुमारी। तो ये आपका पूजा कुमारी नेम हो गया। और मुझे तो डेट ऑफ फोटो भी देनी है, तो मैं अब यहाँ ओके कर लेता हूँ, पहले मैं नेम लिख लेता हूँ, उसके बाद डेट ऑफ फोटो भी लिख लूँगा। अब देखिए ये पूजा कुमारी आ गया, पूरा इतना बड़ा में जितना बड़ा आपको चाहिए। यहाँ पे देख लीजिए कि ये जो है इसे आप चूज़ करके बढ़ा घटा सकते हैं। ओके, ये देखिए छोटा बड़ा हो सकता है ऐसे, तो मैंने इसे इतना साइज़ तक रखा है। ओके, आपका जितना साइज़ हो आप उतना एडजस्ट कर सकते हैं। उसके बाद क्या करना है कि आपको यहाँ पे बैकग्राउंड पे क्लिक करना है। देखिए यहाँ पे जब आप स्क्रॉल करेंगे, ये नीचे में जो ए पे क्लिक करने के बाद स्क्रॉल करेंगे इधर, तो आपको एक बैकग्राउंड का ऑप्शन आएगा। देखिए यहाँ बैकग्राउंड का ऑप्शन है, इस बैकग्राउंड पे आपको क्लिक करना है और उसके बाद यहाँ ये इनेबल नहीं है, इसको इनेबल करना है। इनेबल कर लेने के बाद देखिए यहाँ पे आप कलर पे चूज़ करेंगे, कलर पे। ओके, ये जो कलर है इस कलर पे चूज़ करना है आपको, तो कलर पे मैंने चूज़ किया। उसके बाद यहाँ पे अगर आपको फ़ोटो के पीछे कोई भी बैकग्राउंड चाहिए तो फिर आप बैकग्राउंड चूज़ कर ले। जैसे मैं यहाँ पे प्लस पे क्लिक करता हूँ और उसके बाद मुझे ब्लैक बैकग्राउंड चाहिए, तो देखिए यहाँ पे ब्लैक है, यहाँ पे ब्लैक आ रहा है, तो मैं ब्लैक को पूरी अच्छे से सिलेक्ट कर लेता हूँ। देख लीजिए फ़ोटो के पीछे, नाम के पीछे जितना भी है वो ब्लैक हो गया। फिर उसके बाद आपको क्या करना है, टिक करना है। ओके, तो टिक हो गया, टिक कर लिया मैंने। अब थोड़ा सा ये उतना अच्छा नहीं लग रहा है, इसलिए मैं इसे और थोड़ा बड़ा कर देता हूँ ताकि पूरा फिट हो जाए। ओके, इसके बाद क्या करनी है कि इसको बोल्ड भी हम कर सकते हैं, जैसे नाम जो लिखा हुआ है उसको थोड़ा और बोल्ड कर सकते हैं। तो यहाँ पे आपको बी स्टाइल है, बी स्टाइल पे क्लिक करना है और यहाँ बी का जो ऑप्शन है इस पर क्लिक करना है, तो बोल्ड हो गया। देखिए पहले से थोड़ा अच्छा बोल्ड हो गया। अब इसके बाद आप लोगों को क्या करना है, ये टिक करना है। टिक कर लिया मैंने। अब देखिए अब क्या करनी है कि हम लोग को अब डेट ऑफ फोटो भी लिखनी है। तो डेट ऑफ फोटो लिखने के लिए फिर हम एक बार क्या करेंगे कि प्लस के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। तो यहाँ प्लस पे मैंने टिक किया और फिर टेक्स्ट चूज़ किया और फिर यहाँ पे आ गया। देखिए अब मुझे डेट ऑफ फोटो लिखनी है, फिर यहाँ मैं एडिट पे क्लिक करूँगा और यहाँ पे कैप, कैप्स ऑन करके डी ओ पी ये चूज़ कर लिया, लिख दिया मैंने, और डेट ऑफ फोटो। तो यहाँ पे जैसे मैं डेट दे देता हूँ सपोज कि आप, आप जो भी जो डेट चाहे आप दे सकते हैं। मैं दे देता हूँ जीरो सिक्स डैश या फिर ओब्लिक, आप जो दे सक, मैं ओब्लिक दे देता हूँ बारह और इक्कीस। आप दो, दो हज़ार बीस भी दे सकते हैं, मैं यहाँ दो हज़ार इक्कीस दे देता हूँ। ओके, आपका जो मन आप दे सकते हैं। उसके बाद आप लोगों को फिर क्या करनी है, इसका भी साइज वैसे ही बढ़ाना है और जैसा कि आपने पहले बढ़ाया घटाया था, आपको याद हो मैंने पहले भी बताया था कि पूजा कुमारी में आपको कैसे ये नेम वाले को अगर आप थोड़ा ऊपर नीचे कर ले, क्योंकि आपको डेट ऑफ फोटो भी एडजस्ट करनी है। उसके बाद देखिए डेट ऑफ photo पे चूज़ करके यहाँ पे फिर आपको वही करनी है, यहाँ कलर पे सेलेक्ट कर लेना है, कलर है आपका बाय डिफ़ॉल्ट वाइट है। उसके बाद आप लोग को यहाँ बी स्टाइल क्लिक, क्लिक करना है और बोल्ड पहले कर लेता हूँ मैं। उसके बाद यहाँ बैकग्राउंड पे मैं क्लिक करता हूँ, इसको इनेबल कर लेता हूँ और ये फिर कलर पे मैं चूज़ करके यहाँ पे प्लस में जाके और ये ब्लैक कर लेता हूँ प्योर। ओके, तो ये ब्लैक हो गई और देखिए आप यहाँ पे मेरा हो चुका है फ़ोटो। और मैं इसे थोड़ा नीचे भी रख दूँ अगर तो और अच्छा लगेगा देखने में। देखिए नेम और आपका फ़ोटो दोनों अब तैयार है, Pooja Kumari date of photo. तो ऐसे जो है वो आप अपना फ़ोटो रेडी कर सकते हैं। इसके बाद बात आती है सेव करने की। तो सेव कैसे करेंगे, तो देखिए सेव करने के लिए आप लोग को क्या करना है, ये जो थ्री डॉट्स यहाँ दिख रहे हैं, थ्री डॉट्स, इस थ्री डॉट्स पे आप लोग को क्लिक करनी है। ओके, थ्री डॉट्स पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे एक्सपोर्ट इमेज पे क्लिक करना है। एक्सपोर्ट इमेज, एक्सपोर्ट इमेज पे क्लिक किया मैंने और यहाँ पे आपको सेव टू गैलरी का ऑप्शन है, क्लिक करना है। सेव टू गैलरी में क्लिक कर लिया मैंने। ओके, तो आपकी इमेज सेव हो गई। अब फिर आप अपने गैलरी में जाएं, जैसे फ़ोटोज़ में गया आपने और देखिए कि यहाँ पे पूजा कुमारी का ऑप्शन आ रहा है, तो ये आपका इमेज सेव होके आ चुका है। तो पहले का फ़ोटो भी आपने देखा था और अब का बाद का photo, photo भी आपने देखा। तो आई होप कि आपको पूरी बारीकी से समझ में आई होगी कि कैसे आपने, आप इसमें देखिए ये जो पीछे बैकग्राउंड है ये रख भी सकते हैं, नहीं भी रख सकते हैं, लेकिन आपको पिक्सल लैब में और थोड़ा मेहनत करना पड़ेगा, थोड़ा रिसर्च करना पड़ेगा और फिर आप कर पाएंगे। तो आई होप कि आपको वीडियो समझ में आया होगा। So thanks for watching and have an awesome day.